हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे और आपके इस चैनल में। सो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सभी C S C V L E के लिए न्यू अपडेट है। सी एस सी में यहाँ पर आप लोग को बता दें कि सी एस सी में बहुत सारे C S C I D close हो चुका है, यानी कि C S C I D permanently के लिए डिसेबल कर दिया गया है, जो कि C S C I D suspend भी हो चुका है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो भी इसका लिस्ट जारी हुआ है उसमें किस प्रकार से आप अपना नाम को फाइंड कर सकते हैं। यदि अगर आपने अभी तक Police Verification Report को अगर सी एस सी में सबमिट नहीं किए हैं और साथ में बैंक मित्रा में अगर आप अपलोड नहीं किए हैं तो हो सकता है जो भी आपका CSC ID होगा उसे परमानेंट के लिए सस्पेंड कर दिया जाएगा। तो इसके लिए कर यहाँ पर सी एस सी ऑफिशियल यहाँ पर एक लिस्ट को जारी किया गया है। जिन लोगों ने अगर यहाँ पर Police Verification Report को अपलोड नहीं किए हैं उन लोगों को CSC ID disable कर दिया गया है। तो किस प्रकार से आप उस लिस्ट में अगर आप नाम फाइंड करना चाहेंगे तो किस प्रकार से कर पाएंगे। तो अगर आप लोग यहाँ पर से अगर आप लोग का नेम आ जाता है देन आपका CSC ID permanent के लिए डिसेबल कर दिया गया। और इसके साथ में हम वीडियो में बात करेंगे कि यदि आपने Police Verification Report को भी अपलोड नहीं किए हैं तो किस प्रकार से कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि टोटल ट्वेल्व पेज का है, जहाँ पर से वी एल ई का जो भी नेम, ऑपरेटर, और उसके बाद ऑपरेटर नेम, ऑपरेटर आईडी और साथ में यहाँ पर से जो भी सारी चीज़ें आप लोग को यहाँ पर से देखने को मिलेगा जो कि वैलिड है। यानी कि अगर आप एक CSC vle हो और यहाँ पर आप लोग को बता दें कि सी एस सी में बहुत बार नोटिफिकेशन को जारी किया गया था कि यदि आपने अभी तक Police Verification Report को आने सी एस सी में अगर माई अकाउंट के सेक्शन में जाके अपलोड नहीं किए हैं या फिर आप बैंक मित्रा में जाके अपलोड नहीं किए हैं तो आप लोग जल्दी कर लें, नहीं तो फिर यहाँ पर सी एस सी के माध्यम से बताया गया था कि आपका आईडी को परमानेंट के लिए डिसेबल कर दिया जाएगा। तो उसी को लेकर यहाँ पर बहुत सारे CSC ID को डिसेबल कर दिया गया है, यानी कि सस्पेंड कर दिया गया है, जिसका लिस्ट भी यहाँ पर आप लोग जारी हो चुका है। और यहाँ पर से अगर आप लोग अभी तक नहीं किए हैं तो हो सकता है कि आपका आईडी सस्पेंड हो चुका है। यदि आपका आईडी यहाँ पर सस्पेंड हो चुका है तो उसका लिस्ट भी आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप लोग का लिस्ट में अगर नाम नहीं आया, यानी कि जो भी आपका CSC ID है वो सस्पेंड नहीं हुआ, तो अभी भी चांस है कि आप Police Verification Report को आप सबमिट जल्दी से कर लें। Police Verification Report को किस प्रकार से सबमिट करना है, जिसके लिए हमने फुल स्टेप बाय स्टेप करके वीडियो भी बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ अगर आपने जो भी स्टेट के हो, अगर आपने अभी तक Police Verification Report को नहीं बनाए तो विद इन अ फाइव यानी कि फाइव डे के अंदर किस प्रकार से बना सकते हैं, जिसके लिए भी हमने वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर सी एस सी के माध्यम से न्यू अपडेट था। तो I hope अगर, अगर आपका यहाँ पर से Police Verification अगर सर्टिफिकेट को अपलोड नहीं किए तो जल्द से जल्द कर लेने, तो हो सकता है आगे जो भी लिस्ट जारी होगा जिसमें आपका नाम भी आ सकता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।